नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NWINews WorldIndia में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं पांच मिनट में पच्चीस खबरों पर। वैक्सीनेशन के दूसरे चरण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सभी मुख्यमंत्री को कोरोना का टीका लगेगा। दूसरे चरण में 50 साल से ज्यादा उम्र के व्यक्तियों को वैक्सीन लगाया जाएगा। वैक्सीन को लेकर मुख्यमंत्री की बैठक में PM मोदी ने कहा था कि घबराने की जरूरत नहीं है, दूसरे फेज में सभी को वैक्सीनेशन करा दिया जाएगा। Joe Biden ने बुधवार को अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति के तौर पर शपथ ली। वहीं भारतीय मूल की Kamala Harris ने पहली अमेरिका महिला उपराष्ट्रपति के तौर पर शपथ ली। Congress नेता Rahul Gandhi ने कहा है कि यह समझना गलत है कि किसान आंदोलन सिर्फ किसानों के लिए है। उन्होंने ट्वीट में कहा है कि इन तीन कृषि कानूनों का असर मध्य वर्ग पर भी पड़ेगा। जब एमएसपी नष्ट हो जाएगी तो अनाज के दाम आसमान छुएंगे। Maharashtra में दक्षिण Mumbai के कई स्थानों पर NCB ने छापे मारे हैं और Drugs और करोड़ों की नकदी जब्त की है। डोंगरी इलाके में मादक पदार्थ बनाने वाली इकाई का भंडाफोड़ किया। और वहीं देश में Corona Virus के मामले में उतार चढ़ाव जारी। पिछले 24 घंटे में देश में कोरोना के 15,223 नए मामले सामने आए हैं, जबकि एक सौ इक्यावन मरीजों की मौत हो गई। गणतंत्र दिवस की Tracter Rally को लेकर चल रही Delhi Police और किसानों के बीच की बैठक खत्म हो गई है। पुलिस की ओर से केएमपी एक्सप्रेसवे पर छोटी रैली निकालने का ऑप्शन दिया गया। हैदराबाद में सिलेंडर ब्लास्ट होने से एक घर में आग लग गई, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया। हादसे में तेरह लोग घायल हो गए हैं। आसपास के लोगों ने पुलिस की मदद से सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती किया। पुलिस जांच में जुटी। और वहीं दिल्ली के कालकाजी में एक ज्वेलरी शोरूम में छह करोड़ की चोरी हुई। खास बात यह रही कि चोर पीपीई किट पहनकर देर रात आया था। सीसीटीवी में पूरी वारदात कैद हो गई है। फिलहाल पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है, आगे की जांच पड़ताल की जा रही है। शामली में एक महिला ने पति के सिर पर हथौड़ा मारकर उसे मौत के घाट उतार दिया। पुलिस ने महिला को गिरफ्तार कर लिया। दरअसल महिला ने पति की हत्या अपने बेटे की मौत का बदला लेने के लिए की थी। पुलिस का कहना है कि महिला के पति ने शराब के नशे में उसके बेटे की हत्या कर दी थी। Mumbai में क्राइम ब्रांच ने कास्टिंग काउच रैकेट का खुलासा किया है। इसके साथ ही रैकेट में शामिल तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। इस रैकेट में शामिल लोग स्ट्रगलिंग मॉडल और अभिनेत्रियों को वेश्यावृत्ति के धंधे में जाने के लिए मजबूर करते थे। मध्य प्रदेश में पुलिस ने नकली नोट छापने की मशीन के साथ तीस लाख पैंसठ हजार रुपए के नकली नोट जब्त किए हैं। बताया जा रहा है कि नोट तस्करों ने दो हजार और पाँच सौ के हूबहू नोट छापे थे। इस मामले में पुलिस ने छह आरोपियों को किया गिरफ्तार। बाराबंकी में एक दलित युवती की लाश खेत में मिलने से सनसनी फैल गई। आशंका जताई जा रही है कि रेप के बाद उसकी हत्या कर दी गई है और लाश को खेत में फेंक दिया गया है। हालांकि पुलिस इस मामले में छानबीन कर रही है। एटा में बदमाशों ने एक बच्चे का अपहरण किया और 40 लाख रुपए की फिरौती मांगी, जिसके बाद बच्चे की हत्या कर दी गई और शव को खेत में फेंककर फरार हो गए। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया है। पुलिस बदमाशों की तलाश कर रही है। बेंगलुरु में एक कारोबारी पिता ने खुद अपने बेटे की हत्या के लिए भाड़े के हत्यारों को सुपारी दे डाली। हत्यारों ने बेटे का कत्ल कर दिया। ये मर्डर इसलिए कराया गया क्योंकि मृतक बेटा संपत्ति में अपनी हिस्सेदारी के लिए माता-पिता को परेशान करता था।
बिहार के भोजपुर में हीरोइन तस्करों को गिरफ्तार करने गई पुलिस टीम पर ग्रामीणों ने जमकर पत्थरबाजी कर दी। इस घटना में आधा दर्जन पुलिसकर्मी घायल हो गए हैं। पुलिस ने सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती करा दिया है। ग्रामीणों के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मेरठ में हुए हत्याकांड का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। पुलिस ने तीन अभियुक्तों को गिरफ्तार किया है। इनके पास से तमंचा, मृतक व्यक्ति का एटीएम कार्ड, मोबाइल और कार बरामद की। मध्य प्रदेश में एक बड़ी दुर्घटना में ये दो लोगों की मौत हो गई है। ये दोनों इवेंट कंपनी के कर्मचारी बताए गए हैं जो पैराग्लाइडिंग करते वक्त दुर्घटनाग्रस्त हो गए। पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। जोधपुर में चोरों ने एक साथ तीन दुकानों के ताले तोड़ दिए और रजनीगंधा के सभी डिब्बे और सिगरेट के पैकेट लेकर फरार हो गए। पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया और इलाके में लगे सीसीटीवी की फुटेज खंगाल रही है। मध्य प्रदेश में तेरह साल की बच्ची के साथ उसके चाचा ने दुष्कर्म किया और पत्थर से उसे कुचलकर फरार हो गया। परिजनों ने घायल को अस्पताल में भर्ती करा दिया है, जहां उसकी हालत नाजुक बनी हुई है। पुलिस ने आरोपी को किया गिरफ्तार। Pune में शादी से इनकार करने पर 25 साल के प्रेमी ने पिस्तौल के बल पर अपनी प्रेमिका का अपहरण कर लिया। ये पूरी घटना पास में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। इस मामले में पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार भी किया। आगरा में एक महिला की ईंट पत्थर से कुचलकर हत्या कर दी गई। महिला के साथ दुष्कर्म की आशंका जताई गई है। मृतक की शिनाख्त नहीं हो सकी है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। बलरामपुर में पुलिस ने 16 जनवरी को हुई युवक की हत्या का खुलासा किया। पुलिस ने इस मामले में इसी गांव के रहने वाले एक युवक को गिरफ्तार किया है। फिलहाल पुलिस ने आरोपी को जेल भेजा। गोंडा में भाजपा युवा मोर्चा के नगर मंत्री सहित दो नेताओं की नगर पुलिस के सिपाहियों ने पिटाई कर उन्हें लॉकअप में बंद कर दिया। इसकी जानकारी मिलते ही भाजपा पदाधिकारी समेत कार्यकर्ता सिविल लाइन चौकी पर धरने पर बैठ गए। एसपी ने आरोपी दोनों सिपाहियों को लाइन हाजिर किया। सीतापुर में एक युवती और उसके पिता ने फंदे से लटककर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया। पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा, आसपास के लोगों से पूछताछ शुरू की। और वहीं अमेजॉन प्राइम वीडियो पर रिलीज हुई वेब सीरीज तांडव को लेकर विवाद अभी तक खत्म नहीं हुआ था कि अब मिर्जापुर वेब सीरीज के निर्माताओं को सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी किया। फिलहाल पांच मिनट पच्चीस खबरों में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NWINews WorldIndia के साथ। नमस्कार।